तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं firefox के firefox quantum के बारे में। दोस्तों, आपको बता दूं कि मोजिला ने हाल में ही Google chrome और माइक्रोसॉफ्ट को टक्कर देने के लिए नेक्स्ट जनरेशन का ब्राउजर firefox quantum लॉन्च किया है। और आपको बता दूं कि ऐसा माना जा रहा है कि 13 साल में दिए जाने वाला ये सबसे बड़ा अपडेट है। इसके पहले दोस्तों 2004 में firefox ने 1.0 लॉन्च किया था। ये ब्राउजर विंडोज़, मैक, एंड्रॉयड और आईओएस के लिए जारी किया गया था। मोजिला के इस नए वर्जन के लॉन्च हो जाने के बाद ब्राउजर को कोर इंजन पूरी तरीके से नए टेक्नोलॉजी पर बदल दिया गया है और ये ब्राउजर दूसरे ब्राउजर के कंपेयर में कम मेमोरी यूज करता है और इसमें एक से अधिक टैब खोल सकते हैं। इसकी स्पीड भी बाकी ब्राउजर से काफ़ी तेज है। और इसमें जो दूसरा सबसे बड़ा बदलाव किया है ये है उसका यूजर इंटरफेस, जिसका नाम कंपनी ने फोटोन रखा है। आपको बता दूं कि दो महीने तक कंपनी ने इसे बीटा वर्जन में टेस्टिंग किया था, उसके बाद इसे सभी यूजर्स के लिए लॉन्च कर दिया गया है। ज़्यादा स्पीड के साथ इस नए ब्राउजर में कई तरह के टूल्स पहले से दिए गए हैं, जैसे कि रीड इट टेलर सर्विस, पैकेट जैसे टूल्स, जो कि काफ़ी काम के हैं। इसके साथ ही दोस्तों, इस ब्राउजर में प्राइवेट ब्राउजिंग का भी लेआउट बदल दिया गया है। दोस्तों, आपको बता दूं कि मोजिला के अधिकारियों ने अपने ब्लॉग में ये कहा है कि अमेरिका और कनाडा में अब firefox ब्राउजर में गूगल डिफॉल्ट सर्च इंजन होगा। हालांकि दोस्तों, भारत की बात करूंगा तो अभी firefox का डिफॉल्ट सर्च इंजन याहू है। आपको बता दूं कि इसे आप प्ले स्टोर या फिर वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे इंफॉर्मेशन लाया था मैं मोजिला के firefox quantum के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो जरूर शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।